दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आप देख रहे हैं हमारा चैनल unlock tech. मेरा नाम है विवेक भारद्वाज और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। जैसा कि आप यहां पढ़ पा रहे होंगे, लिखा हुआ है सिर्फ एक गूगल मीट की लिंक से लें सारी क्लासेस और meetings. अक्सर हम लोग देखते हैं कि हम जितनी भी क्लासेस लेते हैं, meetings लेते हैं, तो हर दिन हर बार हमें एक नई गूगल लिंक को जनरेट करके शेयर करना होता है, जो कि बहुत ज़्यादा परेशान करने वाला होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे गूगल कैलेंडर की मदद से आप एक लिंक को जनरेट कर सकते हैं और उसी से आप अपनी सारी क्लासेस और meetings को ले सकते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इस वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा। आइए मैं आपको सिखाता हूँ कैसे हमको ये लिंक बनानी होती है। सबसे पहले हम चलेंगे हमारे प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाकर हमें डाउनलोड करना है गूगल कैलेंडर। ये क्योंकि मेरे डिवाइस में पहले से इंस्टॉल है इसलिए यहाँ ओपन लिखा आ रहा है। आप लोगों के जिसके भी फ़ोन में ये इंस्टॉल ना हो वो यहाँ से इंस्टॉल करेंगे, then open करेंगे। ओपन करने के बाद आप देख पा रहे होंगे जैसे कि ये मेरी एक क्लास है जो यहाँ पे मैंने शेड्यूल की हुई है। इसी तरीके से हम एक क्लास या मीटिंग के लिए एक नया इवेंट बनाएंगे। मैं आपको ये बताता हूँ। जैसे कि आप ये देख पा रहे होंगे ये प्लस का साइन है। इस प्लस के साइन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ से हमारे लिए पांच ऑप्शंस ओपन होंगे। देखिए, पहले लिखा हुआ है इवेंट, टास्क, रिमाइंडर, गोल और कैंसिल। हम इवेंट पर जाएंगे। इवेंट पर जाने के बाद हमें यहाँ टाइटल लिखना है, तो हम टाइटल लिख देते हैं मीटिंग ऑब्लिक क्लास, जो भी आप लेना चाहें। और नेक्स्ट दे रखा है इवेंट्स किस आईडी से आएगा, तो ये जो आपकी बाय डिफ़ॉल्ट आईडी है जो गूगल मीट पर और गूगल कैलेंडर पर सेट है उससे आप ये लेंगे। Then आप जाएंगे यहाँ डेट सेलेक्ट करेंगे, जैसे मैं कल से स्टार्ट करना चाहूँगा इसको। और इसके बाद मैं ऐसे ऑल डे पर क्लिक कर देता हूँ कि मैं ये सारे दिन में कभी भी इस लिंक को ले सकता हूँ और ये लिंक जो है जनरेट रहेगी। इसके बाद एक ऑप्शन देख पा रहे होंगे आप, डज not repeat का ऑप्शन आ रहा है। ये मैं आपको समझाता हूँ। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपको ये काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखेंगे, every day, every week, every month, every year और कस्टम। हम यहाँ कस्टम पर जाएंगे। कस्टम पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे वीक्स के पर्टिकुलर डेज लिखे हुए हैं। तो जिस जिस दिन आप क्लासेस या meetings लेना चाहते हैं उनको आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे मैं यहाँ संडे को छोड़कर Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं ये छः दिन इन क्लासेस और meetings को, इन लिंक्स को जो है ऑन रखना चाहता हूँ और यहाँ मैं डन पर क्लिक कर दूंगा। देखिए यहाँ लिखा आ गया है रिपीट्स वीकली ऑन, ये हर हफ्ते ये छः दिन पर रिपीट हुआ करेगी। इसके बाद हम जाएंगे ऐड वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अगर आप लोगों के में गूगल मीट जो है डिफ़ॉल्ट सेट नहीं होगा तो आप इसको सेट करेंगे। मेरे में ये ऑलरेडी सेट है। इसके बाद आप यहाँ जाएंगे ऐड नोटिफिकेशन पे। ऐड नोटिफिकेशन पे जाने के बाद ये दो ऑप्शन देता है कि आपको आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन चाहिए या ईमेल के द्वारा आपको नोटिफिकेशन चाहिए। तो मैंने यहाँ एज नोटिफिकेशन पर सेलेक्ट कर लिया है और ये मुझे हर दिन सुबह नौ बजे रिमाइंडर देगा meetings और classes के लिए। Then done पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आएंगे हम यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट कलर सेट कर लेंगे कि गूगल कैलेंडर में किस कलर से ये आपको जो है ये दिखाई दे। तो मैं यहाँ पर ग्रैब पर क्लिक कर लेता हूँ, ग्रैब कलर जो नीचे से थर्ड वन है। इसके बाद हम डिस्क्रिप्शन लिखेंगे। डिस्क्रिप्शन में हम लिख सकते हैं इम्पोर्टेंट मीटिंग एंड क्लास, ये मैंने लिख दिया है इम्पोर्टेंट मीटिंग एंड क्लास। और अब हम सेव पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही हम सेव पर क्लिक करेंगे ये हमारी एक गूगल कैलेंडर में आकर ये मीटिंग ऑब्लिक क्लासेस जो अभी अभी हमने इवेंट बनाया है ये इवेंट यहाँ पर आकर सेट हो गया है, क्योंकि ये कल मंडे से लागू होगा। हमने मंडे सेलेक्ट किया था अठारह जनवरी। इसके बाद आप देख सकते हैं आगे की जितनी भी डेट्स हैं ये ऑटोमेटिकली सेट हो गया है। इसमें हम एक चीज़ और आपको ध्यान दिला दें, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे अठारह क्योंकि मंडे है, आ, फिर उन्नीस ट्यूसडे, बीस वेडनेसडे, ऐसे करके आप जैसे संडे को देखेंगे तो संडे को इसने स्किप कर दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं तेईस जनवरी के बाद आ, सीधा पच्चीस जनवरी पर ये क्लास और मीटिंग चली गई है, तो ये संडे को काउंट नहीं करेगा। अभी हम इस मीटिंग क्लास पर क्लिक करके देखेंगे कि इसने क्या एक यूनिक गूगल लिंक को जनरेट किया है। ये हम अठारह जो है जनवरी पर क्लिक करते हैं मीटिंग ऑब्लिक क्लासेस पे। देखिए ये आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है मीटिंग ऑब्लिक क्लासेस कल रिपीटेड होंगी ये छः दिनों तक। ये एक गूगल मीट की लिंक यहाँ जनरेट हो गई है, आप इसको देख सकते हैं। ये हर दिन सुबह आपको नौ बजे यहाँ से स्टार्ट होगी, ये इवेंट की आईडी होगी और ये जो गूगल मीट है ये यूनिक एक लिंक जनरेट हो गई है। जैसे कि मैंने यहाँ अठारह पर क्लिक किया, आप जाकर उन्नीस पर क्लिक करेंगे तो भी आपको वही सेम लिंक दिखने वाली है। आप बीस पर जाकर क्लिक करेंगे तो भी आपको वही सेम लिंक दिखेगी। आप इक्कीस पर जाएंगे तो भी आपको वही लिंक दिखेगी। इसके बाद अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं या कुछ और चेंजेस लाना चाहते हैं तो ऊपर आप एक पेन का साइन देख रहे होंगे, हम इस पेन के साइन एडिट पर क्लिक करेंगे। एडिट के बाद ये फिर से एडिट मोड में ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको चेंजेस करना चाहते हैं तो आप दोबारा से उस चेंजेस को कर सकते हैं और then आप इसको सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद ये पूछेगा कि आप एडिट कहाँ करना चाहते थे, क्या पर्टिकुलर इवेंट पर, एक डेट पर, या फॉलोइंग इवेंट्स पर, या ऑल इवेंट्स पर। तो हम ऑल इवेंट्स पर क्लिक करके इसको सेव कर देंगे। तो ये गूगल कैलेंडर आप देख पा रहे हैं, इसमें हमारे हॉलीडेज़ भी दर्शाए गए हैं। अब ये मैं आपको लेकर चलता हूँ गूगल मीट एप्लीकेशन पर और वहाँ बताता हूँ कि किस तरीके से वो कैलेंडर सेट हो जाता है और आपको आने वाली क्लासेस और meetings के बारे में दिखाता है। ये हम चलेंगे हमारे मीट पर।
मीट पर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, देखिए ये यहाँ लिखा आ गया है, यहाँ पर meetings लिखी हैं और जो अभी अभी हमने सेट की थी वो यहाँ लिखी हुई है मीटिंग ऑब्लिक क्लास मंडे को कल। और ये मेरी ऑलरेडी बीएससी फर्स्ट ईयर की जो है क्लास चलती है। आप मीटिंग ऑब्लिक क्लास पर क्लिक करेंगे, ये कल ओपन हो जाएगी। ये बीएससी फर्स्ट ईयर ये जो है यहाँ पर जैसे ही इस टाइमिंग के अंदर स्लॉट आता है तो यहाँ पर जो है एक ज्वाइन now का ऑप्शन आ जाता है। उस पर क्लिक करने के बाद आप ज्वाइन करेंगे और आपके स्टूडेंट्स को और आप कलीग्स को आप ये बोल सकते हैं कि आप इस पर्टिकुलर एक गूगल मीट की लिंक को आगे चलकर सेव रख सकते हैं, जो कि हमेशा काम आने वाली है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, share करें। Thank you. मेरा नाम था विवेक भारद्वाज।